चलते हैं mental math question bank class 7th। यहाँ पर जो मैंने mental maths लिया है ये आपकी काफ़ी हेल्प करेगा। अब जो जोनल लेवल की आपकी quiz होने वाली है, ठीक है, चाहे वो रीजन लेवल पर हो या फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल पर हो या फिर आपके फाइनल एग्जाम हो, उन सभी में काफ़ी हेल्प करेगा। यहाँ पर mental maths मैंने लिया है और मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ये न्यू सेशन का mental maths है 2021 और 22, ठीक है। और इसमें हम करेंगे चैप्टर नंबर फर्स्ट। यहाँ पर बच्चों ये चैप्टर नंबर फर्स्ट है इंटीजर का, और इसको आप मैं हल करना शुरू करता हूँ ताकि आप सभी बच्चों को काफ़ी हेल्प हो जाए, ठीक है। तो आइए करना शुरू करते हैं। मैं हूं हरी सर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल chalo kadam badhaye, स्पेशल यहाँ पर इंग्लिश मीडियम के बच्चों के लिए। Let's find the sum of minus 52 and minus 87. Sum find out करना है और आपको सम फाइंड आउट करना है तो एंड की जगह प्लस का साइन आपको लगाना होगा और माइनस एट्टी सेवन। देखिए बच्चों, जब भी साइन आमने सामने आते हैं तो एक को ब्रैकेट में रख देते हैं। देखो मैं तो सोल्व करके दिखा रहा हूँ, लेकिन आप माइंड में कर सकते हैं, जल्दी कर सकते हैं, ठीक है। तो देखो माइनस फिफ्टी टू और माइनस प्लस क्या होता है, माइनस होता है, माइनस एट्टी सेवन। अब दोनों माइनस के तो इनको टुगेदर कर देते हैं, माइनस के ही आएंगे, सेवन प्लस टू नाइन और एट प्लस फाइव थर्टीन, तो वन हंड्रेड थर्टी नाइन, ठीक है, minus one hundred thirty nine is your answer. Next question, find the sum of minus two thousand thirty five and two hundred eighty five, ठीक है। आइए लिख लेते हैं, सम फाइंड आउट करना है तो माइनस टू थाउजेंड थर्टी फाइव और एंड के लिए प्लस का साइन और टू थाउजेंड एट्टी फाइव, ठीक है, इस तरीके से। आइए ये भी बिल्कुल ईजी है। अब ये माइनस प्लस माइनस, बड़े नंबर के सामने माइनस है इसलिए माइनस का आंसर आएगा। अब फाइव में से फाइव माइनस किया जीरो और थ्री में से एट माइनस होगा नहीं, बोरो लेंगे थर्टीन, थर्टीन में से एट माइनस करेंगे फाइव, यहाँ पे रह गया नाइन, नाइन में से टू माइनस किया सेवन और यहाँ पर रह गया one. This is your answer. Okay, तो नेक्स्ट question देखो, यहाँ पर question नंबर <clears throat> आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पर, question number three, subtract, subtract करना है बच्चों minus forty six from one hundred forty four को, फोर में से, ठीक है, माइनस फोर्टी सिक्स को सब्ट्रैक्ट करना है वन हंड्रेड फोर्टी फोर में से, तो वन हंड्रेड फोर्टी फोर को लिखना है हमें आगे और सेकंड इंटीजर को लिखना है पीछे। और एक चीज़ का याद रखना, माइनस करना है तो आप ऐसे डायरेक्ट माइनस मत कर देना, माइनस करने के लिए आपको माइनस का साइन आपको लगाना होगा, ठीक है, इस तरीके से। आइए आगे कर लेते हैं, वन हंड्रेड फोर्टी फोर और माइनस माइनस होता है प्लस बच्चों फोर्टी सिक्स। आइए इनको ऐड कर देते हैं, अब फोर और सिक्स यहाँ पर आ गया टेन, फोर और फोर एट और वन नाइन, और यहाँ पे ये one hundred ninety, this is your answer, ठीक है। इस तरीके से एक प्रश्न आपका सोल्व हो गया। अब नेक्स्ट question देखते हैं।
लिखा what is the additive inverse of, additive inverse बताना है बच्चों, 285 माइनस ब्रैकेट 135 प्लस 150। तो एडिटिव इनवर्स मैं आपको इधर ही बता देता हूँ, देखो बिल्कुल इजी है। तो एडिटिव इनवर्स तो एक ऐसा नंबर होता है जिसको जो नंबर आए उसके जो भी हमें नंबर लिखना है, मान लीजिए यहाँ पे कोई भी नंबर आता है, मान लीजिए हमारा कोई भी नंबर है फोर है, इसका एडिटिव इनवर्स होगा माइनस फोर, यानी एडिटिव इनवर्स और वो जो नंबर होता है उनको सोल्व करने पर आंसर कितना आना चाहिए, जीरो आना चाहिए, उसे ही एडिटिव इनवर्स बोलते हैं। ठीक है, आइए देखो यहाँ पर लिखा है 285 माइनस और ब्रैकेट 135 प्लस 150, 285 माइनस और हम भी ऐड कर लेते हैं 135 प्लस 150, ये भी हो गया 285 हो गया, ये माइनस है ये प्लस है, माइनस प्लस माइनस यहाँ पे जीरो आ गया, तो जीरो का एडिटिव इनवर्स जीरो ही होता है, तो यही आपका आंसर बन जाएगा। ठीक है, आइए नेक्स्ट question करते हैं, question number five, subtract the sum of. ठीक है, सब्ट्रैक्ट करना है, इस सम को सब्ट्रैक्ट करना है। यहाँ पर ये दो इंटीजर है, दोनों को हमें पहले हमें सम फाइंड आउट करना पड़ेगा, यानी आंसर इसका निकालेंगे और उसको फिर 3000 में से माइनस कर देना है। ठीक है, आइए करना शुरू करते हैं। तो हमारे पास बच्चों नंबर है यहाँ पर माइनस क्या है नंबर, एक मिनट देख लीजिए, हाँ 1878 और प्लस और एट और प्लस 878, तो इसका सम निकाल लीजिए। तो आप सम निकालते तो माइनस प्लस माइनस होता है और बड़े नंबर के सामने माइनस का साइन, इसलिए माइनस का साइन लगा देंगे। तो eight thousand eight sorry one thousand eight hundred seventy eight में से 878 माइनस कर देना है, तो आपका 1000 आपका बच जाएगा। आप चाहे तो इधर आप इस तरीके से करके देख सकते हैं, ऐसे माइनस करके देख सकते हैं, ठीक है ना, लेकिन साइन हमने बड़े नंबर का लगा दिया। अब इसमें लिखा है बच्चों फ्रॉम 3000, इस सम को 3000 में से क्या करना, सब्ट्रैक्ट कर देना है। तो 3000 में से करना तो 3000 को आगे लिखना पड़ेगा और इस सम को लिखना पड़ेगा पीछे, और सब्ट्रैक्ट करने के लिए सब्ट्रैक्ट का साइन आपको लगाना पड़ेगा ऐसे, ठीक है ना। यहाँ पर आइए करना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आ गया 3000 और माइनस माइनस हो गया प्लस, और यहाँ पर 1000, तो 3000 प्लस 1000 होते 4000, या this is your answer. Okay, तो नेक्स्ट question देख लेते हैं बच्चों। यहाँ पर सिंप्लीफाई लिखा, सिंप्लीफाई, ठीक है। अब सिंप्लीफाई हमें करना है, तो सिंप्लीफाई करने के लिए बच्चों हम कर लेते हैं question नंबर सिक्स। यहाँ पर आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, तो आइए question नंबर सिक्स कर लेते हैं। सिंप्लीफाई करना है आपको, तो सिंप्लीफाई करना है तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ big bracket minus thirteen minus minus twenty seven और यहाँ पर बिग ब्रैकेट प्लस, यहाँ पर फिर बिग ब्रैकेट बना देता हूँ। तो मिडल ब्रैकेट है, मिडल की जगह मैं बिग ब्रैकेट लिख देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं उससे। तो 25 माइनस यहाँ पर ब्रैकेट माइनस फोर्टी, ठीक है, और ये इस तरीके से। तो सिंप्लीफाई करना है, कर लीजिए, बिल्कुल इजी है।
तो देखो माइनस थर्टीन और माइनस माइनस होता है प्लस ट्वेंटी सेवन, ठीक है, इस तरीके से प्लस, यहाँ पर भी माइनस ट्वेंटी फाइव और माइनस माइनस प्लस, ठीक है, ये स्टेप हो गया। अब बच्चों ये प्लस है, ये माइनस है, प्लस माइनस माइनस होते हैं, तो ट्वेंटी सेवन में से थर्टीन माइनस करेंगे तो कितना आएगा, फोर्टीन आएगा। और बड़े नंबर के सामने प्लस का, इसलिए प्लस का लगाने की जरूरत नहीं, ये प्लस का साइन आप यहाँ पे लगा दीजिए। यहाँ भी प्लस माइनस माइनस होते हैं, तो फोर्टी में से ट्वेंटी फाइव आप माइनस कर दें तो आता है फिफ्टीन, और बड़े नंबर के सामने प्लस का, इसलिए प्लस का साइन तो ऑलरेडी पहले लगा हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो अब हम इनको ऐड करते हैं तो फिफ्टीन प्लस फोर्टीन आता है twenty nine, this is your answer. ठीक है, question नंबर सिक्स देख लेते हैं, यहाँ पर सिक्स तो हो गया, सेवन देख लेते हैं। तो सेवन में find the value, value find out करनी है बच्चों। आइए लिख लेता हूँ, one thousand four hundred eighty seven multiply three hundred twenty five plus और यहाँ पर bracket minus four hundred eighty seven और मल्टीप्लाई थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। ठीक है, अब हमारे पास टू टर्म है, वन और टू, यहाँ पर दोनों में कॉमन देख रहे हैं, कॉमन आ रहा है थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। ठीक है बच्चों, अब मल्टीप्लाई बाग ब्रैकेट बनाए और बाकी जो नंबर बचा है उसको लिख लीजिए one thousand four hundred eighty seven और minus plus minus four hundred eighty seven, इस तरीके से। ठीक है, हो गया। अब बच्चों यहाँ पर हम थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फाइव लिख लेते हैं और मल्टीप्लाई, अब माइनस कीजिए तो माइनस करेंगे तो वन थाउजेंड आपका बचेगा, तो थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फाइव को वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फाइव ही आएगा, लेकिन पीछे थ्री जीरो थ्री जीरो आप लगा दीजिए, दिस इज योर आंसर। तो बच्चों अब कर लेते हैं question नंबर एट। ये question नंबर एट भी देख लेते हैं। यहाँ पर question number eight, find the value, value find out करनी है, तो मैं इधर लिख लेता हूँ बच्चों। <clears throat> तो two thousand eight hundred ninety five multiply ninety nine minus और ब्रैकेट यहाँ पर minus two thousand eight hundred ninety five. ठीक है, इस तरीके से। आइए पहले ब्रैकेट को खोल लेते हैं यहाँ पर। <clears throat> तो two thousand eight hundred ninety five multiply ninety nine minus minus हो गया प्लस और two thousand eight hundred ninety five. अब देखो बच्चों यहाँ पर तो नाइन्टी नाइन से मल्टीप्लाई है, लेकिन यहाँ पर मल्टीप्लाई है नहीं। अगर हम वन से मल्टीप्लाई कर दे तो बच्चों वन से मल्टीप्लाई करने पर इसकी वैल्यू में कोई डिफरेंस नहीं आएगा, तो हम यहाँ पर मल्टीप्लाई वन लिख देते हैं। ठीक है, अब हमारे पास टू टर्म है, तो दोनों में कॉमन जो आ गया two thousand eight hundred ninety five आता है, इसको हमने लिख लिया, ब्रैकेट का साइन बनाया, नाइन्टी नाइन लिखा और प्लस का साइन, और यहाँ पर वन है तो वन लिख देंगे। ठीक है, इस तरीके से। आइए इसको मैं कर लेता हूँ इधर। तो two thousand eight hundred ninety five multiply ninety nine plus one तो कितना होता है, वन हंड्रेड होता है बच्चों यहाँ पर। और two thousand eight hundred ninety five के मल्टीप्लाई वन से करेंगे तो two thousand eight hundred ninety five ही आएगा, पीछे टू जीरो तो टू जीरो लगा दिए, दिस इज योर आंसर. तो इस तरीके से बच्चों ये क्वेश्चन भी आपका सोल्व हो गया। ठीक है, अब हम करेंगे next question, question number nine. यहाँ पर बच्चों question नंबर नाइन हम कर लेते हैं। <clears throat> इसमें <clears throat> वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो लिखते हैं 1200 डिवाइड 20 माइनस 14। तो बच्चों बोर्ड मास का नियम, बोर्ड मास का नियम कहता है, ये मैं पहले लिखता हूँ बोर्ड मास, इसे बोर्ड मास बोलते हैं। बी का मतलब ब्रैकेट, ओ का मतलब ऑफ होता है जो बाद में मल्टीप्लाई में चेंज हो जाता है, डी का मतलब डिवाइड, एम का मतलब मल्टीप्लाई, ऐड, सब्ट्रैक्ट, ठीक है, इस तरीके से। तो यहाँ पर हमें करना है बच्चों डिवाइड, ठीक है, तो डिवाइड और सब्ट्रैक्ट है तो डिवाइड करेंगे। तो 1200 को 20 से डिवाइड करते हैं तो बच्चों कितना आएगा, देखो 0 से 0 अगर हम काट दें तो बच्चों आता है 60। आप इधर, अ, डिवाइड करके इस तरीके से देख सकते हैं, ठीक है, ऐसे। तो माइनस आ गया 14, अब ये प्लस है ये माइनस है, माइनस प्लस माइनस होते हैं, तो 10 में से 4 माइनस करेंगे बच्चों 6, यहाँ पर आ गया 5, 5 में से 1 माइनस किया 4, तो 46, this is your answer. Next question, question number 10, ठीक है बच्चों, इवेलुएट करना है। यहाँ पर बच्चों मैं लिख देता हूँ 10 को इवेलुएट। तो बच्चों इवेलुएट जब हम करेंगे तो बोर्ड मास का रूल ही आपको अप्लाई करना पड़ेगा। बोर्ड मास का रूल कहता है कि पहले आपको ब्रैकेट को सोल्व करना है, तो ब्रैकेट को सोल्व कर लेते हैं। फाइव टू जा टेन, यहाँ पर प्लस फोर। अब बोर्ड मास का रूल क्या कहता है कि आपको ऐड करना है, तो थर्टी टू प्लस फोर होता है थर्टी सिक्स, इनको ऐड कीजिए क्योंकि दोनों के सामने, इसके सामने प्लस का साइन है, इसके सामने कोई साइन है तो भी प्लस का है, तो thirty two plus four thirty six minus ten. अब ये प्लस ये माइनस माइनस प्लस माइनस, 36 में से 10 माइनस करेंगे 26, दिस इज योर आंसर। ठीक है बच्चों, तो ये पार्ट आपका सोल्व हो गया है। आपको ये पार्ट कैसा लगा मुझे जरूर बताएं और मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Till then watch my videos, thanks for watch my video.